नमस्कार दोस्तों, आप सब का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं लाभ एवं हानि, और यहाँ पर देख सकते हैं ये इसका टाइप सिक्स है। और आप लोगों को बता दें टोटल इसमें चार प्रश्न शामिल गए हैं। चारों प्रश्न अलग अलग थोड़ा थोड़ा नेचर पर आधारित हैं, यानी कि इस टाइप के अगर प्रश्न आते हैं उसमें अलग अलग वैल्यू निकालनी होती, इसलिए हर टाइप के यहाँ पर प्रश्न रखे जाते हैं और हर टाइप से हम सॉल्व भी करा देते हैं। तो आप जो है वीडियो की स्पीड को बढ़ाकर आप वीडियो को देख लिया करें और कंप्लीट देखने से ये रहेगा जितने भी टाइप हम डिस्कस कर रहे हैं सभी के सभी इंपॉर्टेंट हैं, कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय नहीं लेंगे आपका। देखिए पहला प्रश्न दिया गया, एक व्यक्ति दो वस्तुएं एक ही मूल्य पर बेचता है। पहली वस्तु पर उसे बीस प्रतिशत का लाभ, दूसरी वस्तु पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ हुआ। यदि पहली वस्तु का क्रय मूल्य दस हज़ार रुपये हो तो दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए एक व्यक्ति है, दो वस्तुएं एक ही मूल्य पर बेचता है, ठीक है, तो एक ही मूल्य पर बेचता है तो पहली वस्तु का यहाँ पर क्रय मूल्य बताया गया दस हज़ार हो तो दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य पूछा गया। लेकिन यहाँ बोला गया एक वस्तु को बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ कमा रहा है, दूसरी वस्तु को बेचने पर वो पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमा रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर दो मिल रहे हैं, यानी क्रय मूल्य कितने मिल रहे हैं, क्रय मूल्य भी दो हमें मिल रहे हैं, यानी सीपी देख सकते हैं यहाँ पर दस हज़ार दिया गया, दूसरा पता करने को है। तो इसका बेसिक सा एक छोटा सा शॉर्ट ट्रिक का मेथड है। देखिए यहाँ पर सीपी यानी क्रय मूल्य वन लिखा जाएगा, अब नीचे लिखा जाएगा सीपी क्रय मूल्य दो लिखा जाएगा टू बराबर होगा। देखिए अब ऊपर हम लिखेंगे जो पहले वाले का, देखिए हमने सी पी वन का लिखा है तो अब हमें क्रॉस में इसकी वैल्यू यहाँ पर रखनी पड़ती है, यानी जो प्रॉफिट और लॉस जो भी हो रहा है, तो सौ में अगर प्रॉफिट हो रहा है तो इसमें प्रॉफिट जोड़ेंगे, किस पर हो रहा है, सी पी टू पर, तो सी पी टू पर यहाँ पर जो भी होगा तो वो यहाँ पे जोड़ा और घटाया जाएगा, इसमें प्रतिशत लाभ हो चाहे हानि हो तो ऊपर लिखा जाएगा। तो क्रॉस में वैल्यू यानी सी पी टू का जो भी प्रॉफिट लॉस हो रहा है वो क्रॉस में रखते हैं, यहाँ पर रखते हैं, ठीक है। और सी पी वन का जो भी प्रॉफिट और लॉस होता है तो सौ में जोड़ करके प्लस माइनस करके, अगर लाभ हो रहा है तो प्लस लगा के हम यहाँ पर प्रॉफिट लिख देंगे, अगर माइनस हो रहा है यानी कि हानि हो रही है तो माइनस लगा के यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा जाता है प्रॉफिट या फिर लॉस लिखा जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर सी पी टू का जो है क्रॉस में लिखा जाता है, तो इसलिए हमने क्रॉस वाला बता दिया, तो अभी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। और प्रॉफिट हो तो पी में लिखना है यानी प्रॉफिट, और लॉस हो रहा है तो माइनस लगा के लिखेंगे। तो ये छोटा सा फार्मूला था, चार प्रश्न सॉल्व करेंगे इसी पर और बहुत ही आसानी से आप खुद ही समझ जाएंगे कैसे वैल्यू निकाली जा रही है। यहाँ पर देखिए हमें वैल्यू देखनी है, तो पहला बोला गया पहली वस्तु, क्या बोला गया, पहली वस्तु पर उसे बीस प्रतिशत का लाभ है। जब पहली वस्तु की बात कर रहे तो यानी हमें इसका जो भी प्रॉफिट और लॉस हो रहा है वो यहाँ पर नीचे लिखा जाएगा, यानी सी पी वन का। और सी पी वन देखिए क्रय मूल्य, यानी बोला गया पहली वस्तु का क्रय मूल्य कितना है दस हज़ार, तो पहली वस्तु का सी पी यानी क्रय मूल्य कितना है दस हज़ार, तो सी पी वन देखो ऊपर लिखा गया, ठीक है।
सी पी टू नहीं पता है तो सी पी टू यानी कॉस्ट प्राइस हमें निकालने को बोला गया तो सी पी टू की जगह पे सी पी टू रख देंगे। अब यहाँ पर वैल्यू देखेंगे तो बोला गया दूसरी वस्तु का यहाँ पर 25% लाभ, तो दूसरी वस्तु का कितना है, तो मैंने बोला था सी पी का क्रॉस में लेके आना, ऊपर लिखना, तो दूसरी वस्तु का पहले लिखना, तो 100 में हम उतना ही जोड़ देंगे जितने का हमें हो रहा है, कितना प्रॉफिट हो रहा है 25% का, तो 2500 में जोड़ देंगे। नीचे पहली, पहली वस्तु पर उसे 20% का लाभ, तो पहली वस्तु पर कितने का हो रहा था, 20 का हो रहा था। अभी तो हम जोड़ के दिखा रहे हैं, वरना हम डायरेक्ट अब लिख के दिखाएंगे अगली बार में, ठीक है। तो इससे आपका समय बचेगा। तो यहाँ पर फिर से लिख देते हैं वैल्यू को, तो यहाँ पर हो जाएगा दस हज़ार अपॉन में कितना हो जाएगा सी पी टू बराबर में यहाँ पर कितना बनेगा एक सौ पच्चीस बनेगा और यहाँ पर नीचे बन जाएगा एक सौ बीस। तो यहाँ पर बस समझने की ज़रूरत है, एक बार अगर अच्छे से समझ गए फिर आप लोग ने जो आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अब यहाँ पे संख्याएं कट रही हैं, ठीक है, तो देखिए डायरेक्ट अब ये सामने सामने भी संख्या हम काट सकते हैं, ठीक है, तो हम डायरेक्ट ऊपर ऊपर की काट देते हैं। तो 25 पंजे होता है 125 और 25 चौका कितना हो जाता है, तो हो जाएगा 100 हो जाएगा। तो यहाँ पे दो जीरो बचेंगे, यानी यहाँ पर बचा है 400। अब ऊपर नीचे भी संख्या काट सकते हैं, ऐसे भी संख्या को काट सकते हैं। तो चलिए ऊपर नीचे की संख्या को काट देते हैं, पाँच एकम पाँच और पाँच दूना दस और पाँच चौके बीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक बचा, नीचे चौबीस है। अब यहाँ पे क्रॉस गुणा करेंगे इनका, तो यानी हमें मिल जाएगा सी पी टू बराबर हो जाएगा चार सौ गुणे में कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, चार चौके सोलह के छः, हासिल एक, चार दूनी आठ, एक कितना हो जाएगा नौ और दो जीरो थे, यानी यहाँ पर कितना आ जाएगा नौ हज़ार छः सौ हो जाएगा इसका राइट आंसर, यानी सी पी टू हमारा निकल चुका है, यही पूछा गया। देखिए समझाने के लिए हमने थोड़ा सा समय लिया है ज़्यादा, पहले प्रश्न में थोड़ा समय लेते हैं, बाकी तीन प्रश्न जो हैं फटाफट हम सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए इसका नेक्स्ट जो तीन क्वेश्चन बचे उनको भी सॉल्व करते हैं। अगला प्रश्न देखिए, महेश अपनी दो गायें समान मूल्य पर बेचता है। तो देखिए दो गायें हैं वो समान मूल्य पर बेचता है, एक गाय पर उसे दस प्रतिशत की हानि होती है, यानी पहली गाय बेचने पर क्या हो रहा है दस प्रतिशत की हानि, दूसरी गाय को बेचने पर पाँच प्रतिशत की हानि, यानी दोनों जगह पे हानि हो रही है। यदि पहली गाय नौ हज़ार पाँच सौ रुपये में ख़रीदा हो तो दूसरी गाय का यहाँ पर रुपये में कितने रुपए में ख़रीदा था ये बताना है। तो यानी पहली गाय, पहली गाय का यहाँ पे दिया गया, यानी फर्स्ट सी पी वन दिया गया है नौ हज़ार पाँच सौ, सी पी टू हमें नहीं पता है, यही तो पूछा गया यहाँ पर है। और बोला गया एक गाय पर उसे दस प्रतिशत, एक गाय पर उसे दस प्रतिशत की हानि होती है, यानी पहली गाय की बात करें तो पहली गाय का डाटा हम सदैव नीचे रखते हैं, ठीक है। और दस प्रतिशत है यानी यहाँ पर हम एक सौ दस रखेंगे, सौ में दस प्रतिशत जोड़ करके डायरेक्ट समय बचाने के लिए। लिखा है दूसरी गाय पर पाँच प्रतिशत की हानि, सॉरी यहाँ पर एक सौ दस नहीं रखेंगे क्योंकि लाभ नहीं हो रहा है तो हानि हो रही थी, तो दस की हानि हो रही तो यानी नीचे नब्बे रखा जाएगा, ठीक है।
और दूसरी गाय पर हानि हो रही कितने की, पाँच प्रतिशत की, सौ से पाँच प्रतिशत कम करके लिखेंगे, दूसरी गाय का डाटा क्रॉस में रखा जाता है, तो यहाँ पर आएगा पंचानबे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा डाटा हो जाएगा। तो ऊपर ऊपर की संख्या कट जाती है तो पंचानवे कम पंचानवे और पंचानवे कम पंचानवे यहाँ हो जाएगा, यहाँ पर कितना बचेगा, सौ बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्रॉस गुणा करेंगे, इसका इधर करेंगे, इसका इधर करेंगे, तो कितना हो जाएगा, सी पी टू बराबर में हो जाएगा नब्बे गुणे कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब गुणा करेंगे तो यहाँ मिल जाएगा कितना, नौ हज़ार मिल जाएगा। तो बस देख सकते हैं एक लाइन का आंसर था। अगर क्वेश्चन नंबर वन समझ गए, थोड़ा समय वहाँ लेते हैं समझाने के लिए, बाकी आप जो है आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगला प्रश्न दिया गया, सियाराम अपनी दो कारें बराबर मूल्य पर बेचता है, यानी सियाराम ने अपनी दो कारें बराबर मूल्य पर बेचा, सियाराम ने बेच दिया। एक कार पर उसे दस प्रतिशत का लाभ हुआ, यानी पहली कार पर उसे दस प्रतिशत का लाभ हुआ, दूसरी कार पर बीस प्रतिशत की हानि हुई। तो यहाँ लाभ भी है हानि भी है। यदि वह दूसरी कार एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये में खरीदा हो तो पहली कार का क्रय मूल्य बताइए। तो यहाँ पहली कार का हमें बताना है। देखिए पहली यानी सी पी वन ऊपर लिखा जाता है, सी पी टू नीचे लिखा जाता है। तो डाटा दे रखा है। अब यहाँ पे प्रॉफिट लॉस जो भी हो रहा है, यानी यहाँ पर दूसरी गाय का, तो दूसरी गाय का कितना था, तो सौ में हम बीस प्रतिशत जोड़ करके ऊपर लिख लेते हैं। और पहली गाय का जो दिया गया तो सी पी वन का क्रॉस में आता है, तो यानी सौ में यहाँ पर सॉरी यहाँ पे हानि हुई थी तो यहाँ पर माइनस का लगाएंगे निशान, ठीक है, क्योंकि दूसरी पर यहाँ पे हानि देखो लिखा गया है तो दूसरी पे माइनस लगा के करेंगे। और यहाँ दस प्रतिशत का लाभ है तो यानी सौ प्लस कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब देखिए सी पी वन निकालने को बोला, हमें नहीं पता, तो सी पी वन वैसे लिखेंगे। सी पी टू दिया गया है कितना, एक लाख इक्कीस हज़ार दिया गया है, बराबर में अब ऊपर सौ से बीस माइनस करेंगे तो अस्सी बचेगा, ठीक है, और नीचे बनेगा कितना हमारा, यहाँ पर एक सौ दस बनेगा, ठीक है। अभी देखिए नीचे नीचे संख्या कोई कट रही है तो काट सकते हैं और ऊपर ऊपर कट रही है तो काट सकते हैं। तो हाँ ऊपर से एक एक जीरो मिल रहा था काट देंगे। अब नीचे से ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह कम ग्यारह और ग्यारह कम ग्यारह, यानी ग्यारह का यहाँ पर वर्ग दिया गया था और तीन जीरो बचे हुए हैं, ठीक है। अब क्रॉस में देखेंगे यहाँ पर आठ है, तो क्रॉस गुणा करेंगे, इधर करेंगे गुणा, तो सी पी वन बराबर कितना हो जाएगा, बराबर में आठ गुणा यहाँ पर ग्यारह हज़ार हो जाएगा, ठीक है। तो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होता है इस तरीके से, तो तीन जीरो लग जाएंगे, यानी अट्ठासी हज़ार सी पी वन हो जाएगा, ठीक है। पहली कार का क्रय मूल्य कितना था तो आप बताएंगे अट्ठासी हज़ार, यानी ऑप्शन बी यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न लिया गया, देखिए राकेश दो साइकिलें क्रमशः बारह सौ पंद्रह सौ में खरीद कर एक को बीस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया, तो बताइए दूसरी साइकिल को कितने प्रतिशत लाभ या हानि पर बेचे कि साइकिलों का विक्रय मूल्य समान रहे, ठीक है। तो हमें विक्रय मूल्य समान रहे ये पूछा गया, लेकिन यहाँ लाभ या हानि प्रतिशत पूछा गया। डाटा हम चलेंगे अपने फॉर्मूले के हिसाब से, यानी छोटा सा फार्मूला था। देखिए दो साइकिलें जो हैं क्रमशः बारह सौ पंद्रह सौ में खरीद कर एक को इतने पर बेचा, दो साइकिलें हैं ठीक है, तो एक का यहाँ पे सीपी दिया गया है बारह सौ, दूसरे का सीपी टू दिया गया है यानी पंद्रह सौ दिया गया है। तो यहाँ पर एक साइकिल को बारह प्रतिशत बीस प्रतिशत लाभ पर बेच रहा है, तो यानी पहली साइकिल को, तो पहली का डाटा हमें सदैव नीचे रखते हैं, तो कितना बीस प्रतिशत लाभ पर, यानी यहाँ पर सौ में हम बीस प्रतिशत को जोड़ देंगे। मतलब दूसरी साइकिल का, तो दूसरी का डाटा ऊपर लिखा जाता है, तो हमें नहीं पता उसका, तो उसकी जगह पर हम x मान लेते हैं कि x प्रतिशत का लाभ या हानि हुई। अगर वैल्यू माइनस में आती है तो वहाँ पर हानि हुई, अगर x की वैल्यू प्लस में आती है तो वहाँ पर प्रॉफिट होगा। ठीक है, अब यहाँ पर इन्हें सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए ऊपर दो जीरो मिल रहे हैं तो दो जीरो यहाँ मिल रहे हैं, काट देंगे बराबर बराबर। अब यहाँ पे तीन से कटेंगे, तीन चौके बारह हो जाएगा और तीन पचे यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से अब यहाँ पर इनको थोड़ा सा हम फिर से लिख लेते हैं। तो यहाँ बचा है चार और यहाँ बचा है पाँच और यहाँ पर है सौ प्लस हो गया एक्स, और यहाँ पर जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा, एक सौ बीस मिलेगा। अब संख्या को हम यहाँ पे काट सकते हैं पाँच से, और नहीं तो हम डायरेक्टली आगे भी काट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्रॉस गुणा कर लेते हैं, सबसे अच्छा रहेगा। ठीक है, तो क्रॉस गुणा करेंगे, देखिए इधर गुणा करेंगे, इधर की तरफ गुणा करेंगे तो बारह और चार का गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा यहाँ पर बारह चौक अड़तालीस। ठीक है, बारह चौक अड़तालीस यानी कि मिल जाएगा चार सौ अस्सी। तो बारह यहाँ पर एक सौ बीस और चार का गुणा करेंगे तो चार सौ अस्सी मिलेगा। अब ये पाँच इन दोनों को गुणा करेगा तो पाँच और यहाँ पर रहेगा सौ प्लस में एक्स रहेगा, तो यहाँ पर बनेगा पाँच से सौ को गुणा करेंगे कितना बनेगा पाँच सौ, और प्लस करेंगे तो इधर हो जाएगा पाँच एक्स हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर कितना रहेगा चार सौ अस्सी। अब देखिए यहाँ पर हमें फाइव एक्स का निकालना है मान, ठीक है, तो इसको इधर भेजना पड़ेगा, तो यानी यहाँ पर चार सौ अस्सी माइनस ये प्लस में तो माइनस में रखा जाएगा, तो पाँच सौ यहाँ पर रहेगा, बराबर में कितना रहेगा पाँच एक्स रहेगा। अब यहाँ देखिए बड़ी संख्या हमारी जो है माइनस में है, तो इधर माइनस करेंगे तो बीस बचेगा, वो भी माइनस का, और यहाँ पर बचा है कितना पाँच एक्स। अब पाँच इधर आ जाएगा तो माइनस बीस को पाँच से काटेंगे तो बचेगा एक्स, पाँच एकम पाँच, पाँच चौका बीस। ठीक है, यानी कि निकल के आ गया एक्स बराबर माइनस चार। तो माइनस चार ये दिखाता है कि यहाँ पर चार प्रतिशत की हानि हुई है। कितनी प्रतिशत की हानि हुई है, चार। अब हानि कैसे पता चला, माइनस में संख्या है, इसलिए यहाँ पर हानि जो है कितने की हुई, चार प्रतिशत की। तो बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन थे, अलग-अलग टाइप के थे, सभी टाइप्स हमने डिस्कस किए। अगर कंप्लीट आपने वीडियो देखी है तो इस तरीके से जब भी प्रश्न आएंगे तो आप बहुत ही आसानी से उन्हें सॉल्व कर लेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना।